नमस्कार, मैं आशुतोष कुमार सिंह आपका अपने चैनल Multidimensionalzindagi पे हार्दिक स्वागत करता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए और ज़रूर इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। आपका एक छोटा सा प्रयास बहुत से लोगों की ज़िंदगी में सकारात्मक परिणाम ला सकता है। आज हमारा विषय है कि mantra jap के दौरान मन को एकाग्र कैसे करें। हमारे कुछ मित्रों का प्रश्न आया है। देखिए, मैं एक छोटी सी आपको कहानी सुनाना चाहता हूँ जो उम्मीद है हो सकता है आपने पहले सुनी हो। एक राजा था। एक बार वो अपने किसी खास मंत्री से बहुत नाराज़ हो गया, तो उसने उस मंत्री को जो है सज़ा दे दी। पहले कुछ दिन उसको जेल में रखा और फिर एक निर्धारित तिथि पे उसको जो है मृत्युदंड की सज़ा दी जानी थी। और वहाँ पे सज़ा देने का तरीका थोड़ा अलग था। वो राजा ऐसा करता था कि किसी भी व्यक्ति को एक बहुत ऊंचे खंभे पे जो है वहाँ बैठा देता था और फिर धीरे धीरे वो आदमी भूख और प्यास से तड़प तड़प कर मर जाता था। तो वही सज़ा उस मंत्री को भी दी जानी थी। कुछ समय बीता और जब निर्धारित तिथि आई तो उस मंत्री को भी वही सज़ा दी गई। वैसे राजा इस बात से दुखी भी था क्योंकि वो मंत्री बहुत ही होशियार था और राजा उसको मारना नहीं चाहता था, लेकिन अब चूँकि जैसा कि प्रसिद्ध है राजहठ, एक बार उसने कह दिया तो अब वो उसे बदलना भी नहीं चाहता था और उस मंत्री को वो सज़ा दे दी गई। उसके सज़ा देने के बाद कुछ महीने बीते और फिर एक दिन अचानक वो मंत्री उस राजा के सामने प्रकट हुआ। राजा तो बहुत ही आश्चर्यचकित हो गया, बहुत ही खुश भी हुआ कि ये कैसे संभव हुआ। और मंत्री की बुद्धिमत्ता को देखते हुए राजा ने अपना पुराना दंड उसे माफ़ कर दिया। उसने कहा कि लेकिन मुझे ये बताओ ज़रूर कि कैसे उस उस खंभे से तुम निकले कैसे, जहाँ से कभी कोई निकल नहीं पाता है, आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ, तो तुमने ही चमत्कार कैसे किया।
तो उस मंत्री ने बताया कि महाराज, जब मैं जेल में था, मेरी पत्नी मुझसे कभी-कभी मिलने आती थी, तो मैंने उसे कुछ सीक्रेट बताया और उसी से मैं बच के निकला हूँ। तो राजा ने कहा कि भाई क्या है वो सीक्रेट? तो मंत्री ने बताया कि एक कीड़ा होता है, रेंगने वाला कीड़ा, तो उसके मुंह पे जब हम शहद लगा देते हैं तो उसको चाटने के चक्कर में वो आगे की तरफ बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है। तो उसी कीड़े की पूंछ से जो है मेरी पत्नी ने एक रेशमी धागा उसके पूंछ में बांध दिया और फिर वो कीड़ा खिसकता खिसकता चलता चलता उस शहद के लालच में ऊपर तक मेरे पास पहुंचा। फिर उस रेशमी धागे से एक बड़ा मोटा रस्सी, फिर उससे और बड़ी रस्सी, और अंत में फिर वहाँ से भाग गया। तो मित्रों, इस कहानी का सारांश क्या हुआ? कहानी का जो सारांश है, जो उसकी शिक्षा है, वो ये है। आपको याद होगा हमारा प्रश्न कि mantra jap के समय हम अपना ध्यान कैसे एकाग्र करें। देखिए, हम अपने ही मन के कारागृह में बंधे हुए हैं और mantra ऐसा है जैसे कि उसमें से एक सुराख करना और वहाँ से एक सूर्य की किरण आपके पास आ रही है। तो जो किरण आ रही है उस बारीक किरण पर ध्यान दीजिए। और मन का ये नियम है कि आप जिस चीज़ पर ध्यान देते हो बढ़ने लगता है, तो अपना ध्यान उस किरण पर लगाइए, क्योंकि एकदम से अगर सूरज आ जाएगा तो आप घबरा जाओगे। ज़्यादा प्रकाश भी घबरा देने वाला हो जाता है, इसलिए उस बारीक सी किरण पर ध्यान दीजिए, फिर धीरे-धीरे और और प्रकाश आता चला जाएगा। तो mantra jap के समय एकाग्र होने की जो वास्तव में बेसिक जो तकनीक है वो यही है। यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें स्पष्ट कर दूँ कि देखिए, mantra में जो सहायक चीज़ें हैं वो पहले भी मैंने अपने वीडियोस में बताई हैं कि माला, अब जब आप माला, माला को आप घुमा रहे होते हो तो आप देखते हो कि, कि थोड़ा ध्यान उसमें लग जाता है माला घुमाने में, और आपको सुमेरु का उल्लंघन नहीं करना है। ये मैंने अपने वीडियोस में बताया है, आप उसको देख सकते हैं। How to use mala properly, उसमें आप देख सकते हैं कि जब कैसे करें। तो जब तो एक तो ध्यान मन उसमें लगा रहेगा, और मन का एक स्वभाव है कि आप उसको वो एक संग बहुत सारे काम पे एकाग्र नहीं हो सकता, तो अब कुछ हिस्सा तो वहाँ लगा रहा कि, कि आप सुमेरु का उल्लंघन न करें। आपको उसकी गिनती पर भी ध्यान देना है कि आप तीन माला जप कर रहे हैं, पाँच माला कर रहे हैं, ग्यारह माला कर रहे हैं, सौ माला कर रहे हैं। तो, तो मन थोड़ा सा, फिर उसके बाद आपको mantra के सुनने पे ध्यान देना है, श्रवण।
सुनना आवश्यक है। वो जो तरंगें उठ रही हैं, वो जो ध्वनि उठ रही है, उसको सुनना है आपको बार बार लगातार। उसके बाद फिर कुछ लोग की स्मृति विजुअल होती है तो आप अपने इष्ट की मूर्ति या चित्र पर भी अपना ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। और सबसे जो बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि शुरू में मन विचलित होता है, क्योंकि जब आप मंत्र जप करना शुरू कर रहे हैं तो आप पाएंगे कि आपके मन में, आपके दिमाग में नए न्यूरल पाथवे बन रहे हैं, नया एनर्जी सर्किट बन रहा है। तो थोड़ा समय लगता है उस नए सर्किट को मजबूत होने में, उससे ऊर्जा का प्रवाह होने में। तो शुरू शुरू में मन थोड़ा विचलित होता है, तो आप उसको उपेक्षा करिए, उस पर ध्यान मत दीजिए। यही सबसे महत्वपूर्ण बात है कि उस पर ध्यान नहीं देना है आपको, आपको सिर्फ अपने जप में लगे रहना है। अच्छा, जैसे कुछ नए लोग हैं तो उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण बात है कि कुछ बेसिक चीज़ें कि जप प्रतिदिन एक ही जगह पर बैठकर करिए, एक ही आसन का इस्तेमाल करिए, एक ही समय पर करिए और नियमित रूप से माला की संख्या को निश्चित रखिए। दूसरी चीज़ की शुरुआत में दो तीन हफ्तों तक कम से कम, बल्कि और ज़्यादा हो सके तो वाचक जप का इस्तेमाल करिए। वाचक जप महत्वपूर्ण है शुरुआत में। उसके बाद आप उपांशु और मौन जप भी करेंगे, निश्चित रूप से करना ही है। इसके बारे में मैंने और वीडियोस में बताया है, आप उसको विस्तार से देख सकते हैं। अब यहाँ पर कभी-कभी कुछ बात आती है कि कभी-कभी कुछ जो पुराने साधक हैं उनको भी दिक्कत आती है, क्योंकि मान लीजिए आप कोई अनुष्ठान कर रहे हैं और आप ज़्यादा मात्रा में जप कर रहे हैं, तो कई बार मन, क्योंकि मन बहुत बड़ी संरचना है और जब आप मंत्र जप करते हैं तो एनर्जी पेनिट्रेट करती है आपके अचेतन मन, तो वो अचेतन मन तो एक संग्रहालय की तरह है, वहाँ बहुत कुछ संग्रहित है, तो थोड़ी हलचल मच जाती है, बेचैनी हो जाती है, जो फालतू चीज़ें वो बाहर निकल रही होती हैं, तो एक तरह का संघर्षण, एक तरह का घर्षण पैदा हो जाता है। तो कभी-कभी थोड़ी बहुत बेचैनी होती है, तो उसके लिए जो महत्वपूर्ण है, मैंने अपने लास्ट वीडियो में डाला है कुछ एक्सरसाइजेस, जैसे चक्की चालन, नौका संचालन, अर्ध तितली, पूर्ण तितली, कुछ बेसिक अभ्यास करके जब आप बैठते हो तो आपको आसानी हो जाती है जप करने में भी।
और इसके अलावा आप जप करते समय अपने जप की स्पीड को बदल सकते हैं। जब आप ज़्यादा मात्रा में जप कर रहे हैं तो कई बार ऐसा होता है कि जप करते करते थोड़ा ड्राउजीनेस, थोड़ी तंद्रा जैसी अवस्था आती है, क्योंकि आपके दिमाग के वेव्स बदलने लगती हैं। आप अल्फ़ा वेव्स और गहरे में जाने लग जाते हैं, तो उस अवस्था में हल्की हल्की ड्राउजीनेस या तंद्रा की अवस्था आने लग जाती है। तो उस स्थिति में आप अपने जप की लय को बदल सकते हैं, थोड़ी स्पीड से कर सकते हैं या स्लो कर सकते हैं, ये आपके ऊपर निर्भर करता है, ऐसा किया जा सकता है। तो मुझे लगता है कि मैंने अपनी तरफ से सभी बिंदु कवर किए हैं। आपका कोई और प्रश्न हो तो ज़रूर नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। और सबसे महत्वपूर्ण जो बात है, अभ्यास, अभ्यास और बहुत सारा अभ्यास। जैसा कि मैं अपने स्टूडेंट्स को बोलता हूँ, अपने वीडियोस में भी बोलता हूँ कि sadhna, योग sadhna, dhyan sadhna कोई ऐसी घटना नहीं है कि बस कि वो कोई इवेंट की तरह आपने कर लिया, नहीं, वो आपका जीवन शैली बन जाना चाहिए। जैसे जीने के लिए आवश्यक है पानी पीना, भोजन करना, ऐसे ही आवश्यक है sadhna करना और उसको नियमित रूप से करना, यह अत्यंत आवश्यक है। आपके जीवन के ढांचे ढर्रे, आपके जीवन के ढंग में ये बात शामिल हो जानी चाहिए। मैं इस पर कुछ और वीडियोस भी डालूँगा, क्योंकि वीडियोस के लेंथ बहुत ज़्यादा ना हो जाए, इसलिए मुझे लगता है कि पूरा मैंने कवर कर लिया है। और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और अभ्यास ज़रूर करिए। मेरी आपसे ये विनम्र गुजारिश होगी कि अभ्यास करिए, अपने जीवन में शुभ कर्म करिए, ताकि आपकी sadhna फलीभूत हो सके। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।